दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज से हम मध्य प्रदेश के जिला दर्शन की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें एक एक करके सभी जिले का हम इसमें दर्शन करेंगे, मतलब कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हमने जो पहला जिला लिया है वह लिया है अलीराजपुर जिला। कौन सा जिला है? अलीराजपुर जिला आज हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले अलीराजपुर की आप लोकेशन जान लीजिए। तो कहां पर स्थित है अलीराजपुर? मध्य प्रदेश के सबसे पश्चिमी हिस्से में। आप देखें यहां पर कहां पर लोकेशन है, मध्य प्रदेश के सबसे पश्चिमी हिस्से में अलीराजपुर स्थित है। इसके जो नजदीकी जिले हैं, इसके पड़ोस के जिले हैं, कौन कौन से हैं? सबसे पहले हम देखें झाबुआ, धार और बड़वानी। कौन कौन सा? झाबुआ, धा, धार और बड़वानी इसके पड़ोस के जिले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है, जहां से क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना है, वह है अलीराजपुर एकमात्र ऐसा जिला है मध्य प्रदेश का जो कि महाराष्ट्र और गुजरात की जो है सीमाओं को साझा करता है। दो राज्यों की सीमाओं को अलीराजपुर साझा करता है। तो महाराष्ट्र और गुजरात की सीमाओं को साझा करने वाला एकमात्र राज्य कौन सा है? अलीराजपुर है। आप यहां से देखें गुजरात की सीमा भी मिलती है और यहां से आप देखें महाराष्ट्र की सीमा भी अलीराजपुर में मिलती है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम अब हम देख लेते हैं इसके ऐतिहासिक परिदृश्य की अलीराजपुर कैसे बना। तो सबसे पहले जब आप देखेंगे यहां पर भोपावर नामक एक एजेंसी थी, ठीक है, यह मध्य भारतीय एजेंसी की सब डिवीजन था, ठीक है, उप विभाग था जो भोपावर। आप यहां पर देखेंगे यह जो मध्य भारतीय एजेंसी थी इसका उप विभाग कौन सा था दोस्तों? भोपावर, ठीक है, कौन सा? भोपावर एजेंसी। आप यहां पर देखेंगे कि जो ब्रिटिश कालीन इंडिया था, ठीक है, सेंट्रल मतलब ब्रिटिश कालीन सेंट्रल इंडिया का एक जो एजेंसी थी भोपावर, ठीक, याद रखें भोपावर, इसी के अंतर्गत अलीराजपुर जिला आता था। मतलब अलीराजपुर नामक पहले उस समय में तो अलीराजपुर कोई जिला नहीं रहा होगा, कोई स्थान जरूर रहा होगा, तो वह कहां पर आता था? भोपावर एजेंसी के अंतर्गत आता था। और यह जो भोपावर एजेंसी है यह अठारह सौ बयासी में इसको स्थापित किया गया था, ठीक है। इस एजेंसी का गठन कब किया गया था? अठारह सौ बयासी को इस एजेंसी को गठित किया गया था। यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके सामने है कि अलीराजपुर जिला की एक तहसील है भावरा, यहीं पर महान स्वतंत्रता संग्राम जो है सेनानी थे, कौन थे? चंद्रशेखर आजाद, इनकी जन्मस्थली है, ठीक है। तो भावरा को आजाद नगर के नाम से भी हम जानते हैं। मैंने पहले ही बता दिया आपको कि जो भोपावर एजेंसी, इसकी स्थापना अठारह सौ बयासी में की गई थी। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा हो। यदि आ रहा हो तो कमेंट्स करके जरूर बताएं, आप वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और मैंने आपको बोल दिया है कमेंट्स करके आप बता सकते हैं आपको इसमें और जो है किस तरह से हम इसमें और सुधार कर सकते हैं और आपको वीडियो कैसा लग रहा। चलिए अब हम देख लेते हैं अलीराजपुर के पर्यटन स्थल, ठीक है, सांस्कृतिक और पर्यटन स्थल की हम बात करेंगे तो यहाँ का जो सबसे महत्वपूर्ण सांस्कृतिक जो उत्सव है, ठीक है, इनका पर्व है, वो कौन सा है? भगोरिया नृत्य, भगोरिया हाट। यह होली के आसपास इनका आयोजन किया जाता है, ठीक है। कब किया जाता है? होली के आसपास में इनका आयोजन किया जाता है। अलीराजपुर जिले के अलावा यह झाबुआ जिले में भी, मतलब कि भील जनजाति वाला जो पूरा एरिया है मध्य प्रदेश का, पश्चिमी मध्य प्रदेश है, यहाँ पर भगोरियाओं का नृत्य और यहाँ पर इनका हाट भी लगता है दोस्तों। आप देखें यहाँ पर पेमा फालिया जी, कौन है? पेमा फालिया जी हैं यह, ठीक है। पिथौरा चित्रकला के यह चित्रकार हैं। पिथौरा चित्रकला भीलों की पारंपरिक यह चित्रकला है। क्या है? भीलों की पारंपरिक चित्रकला है, जिसमें आप देखेंगे कि पशु पक्षियों के और भगवान के चित्र इसमें दीवार में उकेरे जाते हैं। दीवारों में पशु पक्षियों के और भगवान के चित्र इसमें उकेरे जाते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? पिथौरा चित्रकला। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ चित्र बने हुए हैं, ठीक है, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? पिथौरा चित्रकला। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अब आगे इसमें देख लीजिए कुछ यहाँ पर आर्थिक उत्पादन केंद्र और इकाइयां भी होंगी अलीराजपुर में, ठीक है। तो कौन कौन सी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर जोबट मान बहुउद्देशीय परियोजना है, जो कि यहाँ के किसानों को और पेयजल के लिए यहाँ पर इसका उपयोग किया जा रहा है, ठीक है। मुख्यतः इसका सिंचाई के जो है इसके उपयोग किया जा रहा है, सिंचाई है परियोजना है। कौन सी परियोजना? जोबट मान परियोजना इसको हम बोलते हैं। आगे हम देखें कि खनिज उत्पादन, यहाँ पर अब कुछ खनिज उत्पादन होते होंगे, तो डोलोमाइट यहाँ पर मुख्यतः उत्पादित किया जाता है। क्या किया जाता है? डोलोमाइट जो है इसका उत्पादन यहाँ पर किया जाता है। आप देख सकते हैं इस तरह से डोलोमाइट कुछ दिखता है। देखें भगोरिया हाट हमने बात कर ली है, यहाँ तो देखिए भगोरिया हाट लगा हुआ है, इस तरह से मेले लगते हैं यहाँ पर और इनमें जो नृत्य होते हैं, ठीक है, तरह तरह के और सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, इसी को भगोरिया हाट बोला जाता है। भील वाला जो पूरा इलाका है इसमें इस तरह के हाट आयोजित किए जाते हैं। आप देखें सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर महुआ उत्पादन, ठीक है। देखिए महुआ उत्पादन में भी इसका यहाँ पर अच्छे अच्छे तरीके से किया जाता है। कहाँ पर? अलीराजपुर जिले में। आप देखें यहाँ पर ये महुआ जो है ये कच्चा महुआ है, मतलब कि बस पेड़ से निकला हुआ ही है महुआ इसमें दिख रहा है। देखिए यह जो महुआ है यह इतना बिगर इंग्लिश सीखे या इंग्लिश बुला देता है। गांव में आपने देखा होगा इतना तेज तर्रार होता है कि बिगर इंग्लिश सीखे ही फर्राटेदार इसका सेवन करना, मतलब कि इसकी जो शराब बनती है, शराब पीने के बाद गांव के लोग बिना इंग्लिश पढ़े ही इसमें फर्राटेदार इंग्लिश बोल सकते हैं। <laughs> ठीक है, चलिए आगे हम देख लेते हैं। इसमें आजाद नगर आपने देखा, ठीक है, चंद्रशेखर आजाद के जो है यहाँ पर जन्म स्थल था भावरा नामक स्थान में, तो इसी को अब हम क्या किस नाम से जानते हैं? आजाद नगर के नाम से इसको हम जानते हैं।
राजनीतिक परिदृश्य हम देख लेते हैं कुछ कि यहाँ की राजनीतिक घटनाएं कैसी रही हैं। तो इंदौर संभाग के अंतर्गत इसको लिया जाता है। किस संभाग के अंतर्गत? इंदौर संभाग के अंतर्गत जो है अलीराजपुर जिला आता है और इसको झाबुआ जिले से अलग करके 17 मई 2008 में, कब? 17 मई 2008 में झाबुआ से अलग करके इसको जो है नवीन जिला बनाया गया। आप मुझे कमेंट्स करके बताएं कि इसको किस क्रम का जिला मध्य प्रदेश सरकार ने बनाई, ठीक है, यह कौन से क्रम का जिला है। कुछ बातें ऐसी हैं छोटी छोटी जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए हैं, तो इनको भी हम देख लेते हैं। तो आप देखें यहाँ पर यह है कट्ठीवाड़ा अफगानी आम की प्रजाति। नाम क्या रखा गया है इसका? नूरजहां, ठीक है, नूरजहां इसका नाम रखा गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर, जो कि कट्ठीवाड़ा अफगानी प्रजाति का जो है यह आम है। आपसे यदि प्रश्न पूछ ले कि नूरजहां आम मध्य प्रदेश में कहां पर पाया जाता है, ठीक है, कहां पर इसका उत्पादन किया जाता है, तो आपको अलीराजपुर करेक्ट आंसर लगाना है। क्या लगाना है? अलीराजपुर ही इसका आपको करेक्ट आंसर लगाना है। आगे आप देखेंगे यहाँ पर काजल रानी का मंदिर है, ठीक है, काजल रानी का यहाँ पर मंदिर है जो कि अलीराजपुर के माठवाड़ क्षेत्र में स्थित है। कहां पर है? अलीराजपुर के माठवाड़ क्षेत्र में काजल रानी का मंदिर है। व्यापम वाले विशेषकर ध्यान दें, क्योंकि व्यापम के एग्जाम में मंदिर, मेले इस तरह से बहुत पूछे जाते हैं और परियोजनाएं भी बहुत पूछी जाती हैं, तो व्यापम वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाता है। आगे आप देखें कुछ छोटी छोटी चीजें हैं कि जो अलीराजपुर है यहाँ पर भील और भिलाला जनजातियों का रहवास स्थल है। किसकी? भील और भिलाला जनजाति हैं यहाँ पर जो है मुख्यतः रहती हैं। यहाँ पर महुआ से बना पेय आदिवासियों के लिए खान पान का हिस्सा हमने इससे पहले भी देख लिए हैं। आगे हम देखें इसमें छोटे जो भील गांव होते हैं इनको हम फालिया के नाम से जानते हैं, ठीक है, छोटे भील गांव को फालिया के नाम से पुकारा जाता है। आगे देखते हैं यहाँ पर देखिए प्राचीन काल की जैन मूर्तियां यहाँ पर प्राप्त हुई हैं, ठीक है, प्राचीन काल की जो जैन मूर्तियां थीं यहाँ पर अलीराजपुर का एक स्थान है, नाम क्या है इसका? लखमानी, ठीक है, लखमानी स्थान से प्राचीन काल की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। यदि आपसे प्रश्न पूछ ले इस तरह से तो इस चीज को याद रखें, लखमानी का आप याद रख सकते हैं या फिर अलीराजपुर भी आ सकता है, इस तरह से आप इनको ध्यान रखें। आगे हम देखते हैं यहाँ पर प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय है दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा इसमें सुधार कर लें, खेल विद्यालय है यह, प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय अलीराजपुर जिला में है। कहां पर है? प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय अलीराजपुर जिला में स्थित है। फटाफट अंदाज में हम कुछ चीजें और देख लेते हैं कि यहाँ की जो प्रमुख तहसीलें हैं कौन कौन सी हैं? भावरा, जोबट और अलीराजपुर। भावरा से आप याद रख लें, इसको हम आजाद नगर बोलते हैं। जोबट यहाँ पर परियोजना है और अलीराजपुर तो खुद एक जिला है और यह एक तहसील भी जो है यहाँ पर, मतलब यह खुद एक तहसील भी अपने आप में। आगे हम देखते हैं, इसमें मैंने आपको पहले भी बताया था कि मध्य प्रदेश का एकमात्र राज्य है जो कि महाराष्ट्र और गुजरात की सीमा को साझा करता है। ठीक है, दोनों राज्यों की सीमा को आपसे पूछ ले कि ऐसा जिला कौन सा है जो कि महाराष्ट्र और गुजरात की सीमाओं से लगा है, तो नाम क्या रहेगा उसका? अलीराजपुर जिला इसका नाम रहेगा दोस्तों। आप इसमें देख लें, मैंने पहले बता दिया था अलीराजपुर यहाँ पर है, यहाँ से गुजरात और यहाँ से महाराष्ट्र की सीमाएं इसमें लग जाती हैं। ठीक है, सबसे ज्यादा जनजाति प्रतिशत में, संख्या में नहीं, ठीक है, संख्या में अलग डेटा हो जाएगा और प्रतिशत में अलग नाम आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखें सबसे ज्यादा यहाँ पर प्रतिशत की बात हो रही है, तो प्रतिशत में आप देखेंगे तो अलीराजपुर जिला जो है सबसे ज्यादा जनजाति वाला इलाका मतलब जिला यह है। और आप मुझे कमेंट्स करके बता दें कि सबसे ज्यादा संख्या वाला जिला, ठीक है, जनजाति में कौन सा जिला है, जो कि 2011 की जनगणना के अनुसार आपको बताना है। आगे इसमें देख लें आप, देखिए यह जिला जो है फ्लोराइड युक्त जल की समस्या से भी पीड़ित है। क्या है? फ्लोराइड युक्त जो जल है इसकी समस्या से भी यह जिला बहुत ज्यादा पीड़ित है। भारत में न्यूनतम साक्षरता, मध्य प्रदेश की तो छोड़ दें बात आप, ठीक है, भारत की न्यूनतम साक्षरता दर कहाँ की है दोस्तों? अलीराजपुर की है। ठीक है, कितनी है? 36.1, ठीक, इतनी कम यहाँ की साक्षरता है। और सबसे ज्यादा यदि आपसे पूछ ले तो जबलपुर जिले कहाँ की है? जबलपुर जिले की सबसे ज्यादा साक्षरता 2011 की जनगणना जनगणना के अनुसार है दोस्तों। तो अलीराजपुर वाले भैया इस चीज को जो है साक्षरता का जो प्रतिशत है आपका, इसको आप जो 2021 की जनगणना हो रही है इसमें आप जरूर इसको बढ़ाएं। तो दोस्तों आज हमने एक छोटे से वीडियो में अलीराजपुर जिला देखा है। आने वाले वीडियो में एक एक करके जिले हम देखेंगे और लगभग हम इसको बहुत जल्दी कंप्लीट करेंगे। एक दिन में 2 से 3 जिले भी हम इसमें कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स जरूर करें, लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।